Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेके आ रहा हूँ, देखिए बात करेंगे MICROSOFT के स्टॉक की फिर से हमारी रडार में, आज से नहीं बल्कि जून जुलाई से ये है। रेगुलर अपडेट्स आपको मिलती रहती हैं। टारगेट 10,000 प्लस का है, क्या ये टारगेट अचीव कर पाएगा, देखिए समझते हैं। और अभी दो दिन पहले हमने इसका वीडियो क्रिएट किया था, भाग गया था, लेकिन किस चीज की जो तैयारी थी पुल बैक की, हमने आपको पुल बैक के लिए अगली अपॉर्चुनिटी की बात कही थी, लेकिन हैरान हो जाओगे ये वीडियो देख के आप। हैरान मैं कहूंगा, परेशान मत होना, हैरान जरूर होना, लेकिन उस हैरानी से बहुत कुछ सीखने को आपको मिलने वाला है। वीडियो को तसल्ली से देखिए और समझिए। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। टेक्निकल एनालिसिस सीखने के लिए आप ज्वाइन कर सकते हो मेंबरशिप ज्वाइन बटन पर क्लिक करके। बात हो रही है एफएल इंडिया लिमिटेड की, दस परसेंट का अपर सर्किट, चार सौ बीस रुपए का जंप। अब आप कहोगे भाई ये क्या है, अभी तो गिर रहा था फिर से जंप हो गया, कहोगे नहीं कहोगे? भाई बनता है कहना आपको अगर आप कहोगे तो, लेकिन अगर आप सीखने वाले लोग हो तो आप ये ऐसा बिल्कुल भी नहीं कहोगे, क्योंकि जो चीज हम आपको दिखाएंगे वो सोचिए जरा, सुनिए इसको तसल्ली से, बाकी बातें बाद में करेंगे।
यहाँ पे जिसने इस टाइम पे एंट्री ली होगी उसका स्टॉप लॉस क्या है, और वो डेली के हिसाब से चल रहा है, समझ रहे हो इस बात को। अगर अब भाई देखिए ब्रेकआउट हो चुका है, अगर रिजल्ट की वजह से, ऑल्दो ऐसा लग नहीं रहा मुझे कि ये नीचे आएगा, लेकिन अगर रिजल्ट की वजह से यहाँ पे हल्की सी करेक्शन आती है, याद रखें मंडे को रिजल्ट की वजह से हल्की सी करेक्शन आती है, तो that will be a pull back scenario. ये जो मैं आपको यहाँ पे ड्रॉ करके दिखा रहा हूँ, देखिए that will be a pull back scenario, जो कि काफी जो लोग छूट गए हैं उनको इन्वाइट करेगा यहाँ पे, जो लोग छूट गए हैं। बट व्हाट will be,
देखा आपने, ये फरवरी सिक्स का वीडियो है, रिजल्ट जब आया था उस दिन आपको क्या बताया गया था, we need a pull back after breakout. मतलब अगर यहाँ पे रिजल्ट की वजह से गिरावट आती है आने वाले टाइम पे, चाहे वो पोस्ट रिजल्ट आए, प्रॉफिट बुकिंग की वजह से आए, बट जब ये जो करेक्शन है ये रिजॉल्व होगा, दैट विल बी क्या होगा, पुल बैक। समझ रहे हो इस बात को? आपको लग रहा होगा यार ये तो गिर गया, बट जो लोग लर्निंग वाले लोग हैं उनको पता है भाई ब्रेकआउट आया है, बढ़िया ब्रेकआउट है, तो पुल बैक देखने को मिल सकता है, जो कि हमारे लिए अगली अपॉर्चुनिटी होगी। और जो इस अपॉर्चुनिटी को समझा होगा वो इसमें आज भी दस परसेंट कमा के गया होगा। बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट, मैं आपको हमेशा क्यों कहता हूं कि लर्निंग के ऊपर फोकस रखो, क्योंकि ये जो छोटी-छोटी चीजें हैं ना, ये आपको टिप्स से नहीं, लर्निंग से और खुद की एनालिसिस से देखने को मिलती है। और जिसने आज के पुल बैक के बाद एंट्री ली होगी उसका स्टॉप लॉस और भी कम, समझ रहे हो इस बात को। That is, I mean, go with minimum risk management, minimum risk, go with minimum risk, proper risk management. और आप देखिए माला माल तो आप हो ही रहे हो। तो इसीलिए हमेशा स्टॉक में इन्वेस्ट करना हो, चाहे वो इंडिया मार्ट हो या बजाज फाइनेंस हो, एचडीएफसी बैंक क्यों ना हो या Reliance Industries, always think about learning, always think about the risk associated with the stock, always think about whether that risk is अफोर्डेबल मतलब आप उसको अफोर्ड कर सकते हो, नहीं कर सकते हो। अगर उतना बड़ा रिस्क आप अफोर्ड नहीं कर सकते, सिंपली अवॉइड और रिड्यूस क्वांटिटी। फ्रैंक, बिल्कुल अपने डिसीजन क्लियर रखें, अवॉइड करो या फिर अपनी क्वांटिटी रिड्यूस करो, क्योंकि आप जहां पे हजार रुपए का रिस्क ले रहे हो और आपको दिख रहा है टेक्निकल वाइज कि वो दो हजार रुपए का रिस्क है, तो सिंपल है, आधी करो क्वांटिटी या तो फिर समझ रहे हो इस बात को। That is the most important thing in learning मैं कहूंगा। Affle India भाई आज तो कमाल ही कर गया। अब भाई मार्केट कैपिटलाइजेशन तो बढ़ता जाएगा। रिजल्ट आपने देखा था, पुराना वीडियो मैं कहूंगा जरूर देखें छह फरवरी वाला, लेकिन आज की जो लर्निंग है उसको फिर से देखते हैं और समझने की कोशिश करते हैं। भाई मजेदार, ये देखिए क्या आया, क्या आपको कहा गया था मंडे को या फिर पोस्ट रिजल्ट जो भी करेक्शन पुल बैक आएगा या नहीं आएगा। देखिए अब आप कहोगे वाह क्या सिचुएशन है, मतलब मंडे को नहीं आया, लेकिन ये देखिए कब आया, ये ये ट्यूसडे को पुल बैक आया था। मंडे को तो फिर भी जंप था, लेकिन मंडे को हाँ जो भाई गैप अप ओपनिंग हुई उसके बाद ये डाउन गिरा, उसके बाद क्या जॉइंट की फॉर्मेशन। अब आप कहोगे हाँ यार बिल्कुल वैसे ही सिचुएशन थी जैसे ये बताया गया था। और आपको कब एंटर करना होता पुल बैक में, करेक्शन के रेजोल्यूशन पे। अब हम ये करेक्शन का रेजोल्यूशन भी देखेंगे। अब जो लोगों ने यहां से स्टार्टिंग करी थी इस ब्रेकआउट की, बल्कि पुल बैक तो इस लेवल तक आ गया था, उस ऊपर वाले ब्रेकआउट तक नहीं बल्कि नीचे वाले ब्रेकआउट तक आया हुआ है। देखिए जिन लोगों ने यहां एंटर करा था थर्टी एट हंड्रेड के लेवल पे, वो देखिए उनके कितने पैसे कमा लिए उन्होंने कितने दिन के अंदर, चार दिन के अंदर थर्टी एट हंड्रेड से forty six hundred upper circuit touch हुआ आज, अपर सर्किट। तो थर्टी एट हंड्रेड से फोर्टी सिक्स हंड्रेड कितना रुपया होता है देखिए, six hundred rupee, sixty eight, six plus two और लगा लो थर्टी एट हंड्रेड का, eight hundred rupees per share within four days. What, how much return you are expecting from share market? सोचिए जरा बिल्कुल। And how much your risk if you have invested at thirty eight hundred, how much your risk, ये देखिए कैलकुलेटेड, बहुत ही कम, ना के बराबर का रिस्क है मैं कहूंगा if you compare this with the returns. अब आज की एंट्री की बात करते हैं। देखिए आज की एंट्री जैसे ही हाई क्रॉस हुआ, मैं ये नहीं कहूंगा रिस्क, हाई क्रॉस कब हुआ है, फोर्टी थ्री हंड्रेड समथिंग पे हाई क्रॉस हुआ है, तो that is the most important part, क्योंकि जो डेली स्विंग स्टार्ट हुई है उसको जरा देखिए। अब ये देखिए, अब आप, ये था आपका pull back, gap up opening, pull back, pull back कहां पे आया, ट्वेंटी एम ए का रेस्ट। और उसके बाद सिचुएशन कल की डेट में वापसी कल से स्टार्ट हो गई थी, लेकिन आज सुबह सुबह जिसने देखा होगा भाई कल का हाई ये पार हो गया और सुबह सुबह उसके पास मौका था फोर्टी थ्री हंड्रेड पे। उसके बाद देखिए बड़ी कैंडल छोटी कैंडल की फॉर्मेशन मिली, सीधा अपर सर्किट। तो जो देखने वाले हैं, जो समझने वाले हैं, इस स्विंग को प्ले करने वाले हैं, उन्होंने तो यहाँ पे एंट्री, जिसने थोड़ा सा जल्दी किया होगा, किसी ने लेट किया होगा, छोटे टाइम फ्रेम देखते हैं। देखिए कभी भी क्या होता है, जब कोई भी करेक्शन आती है ना, याद रखें इस बात को, जब कोई करेक्शन आती है तो ये मान के चलिए कोई ना कोई टाइम फ्रेम आपका वापस नेगेटिव में जाता है, यानी कि बियरिश क्रॉस में जाता है। और उसका सिंपल सिंपल मतलब है, जो बियरिश क्रॉस में गया उसको वापसी आने दो, वो वापसी आएगा तो उसके बाद फिर चीजें वापस स्टार्ट हो जाएंगी। देखिए ये थोड़ा सा बियरिश क्रॉस गया, बुलिश क्रॉस बना, करेक्शन आई, वापसी आई ये चीजें, और ये देखिए फोर्टी थ्री हंड्रेड का लेवल। अगर आप इसको तसल्ली से देखो, अब डेली पे तो वो जॉइंट कैंडल थी जिसका हाई क्रॉस होना था। और ये देखिए ये वो लेवल है। आज की डेट में पहले 10-15 मिनट के अंदर ही आपको अपॉर्चुनिटी मिली, एसिड एरिया में वापस ये गया और अपर सर्किट स्टार्ट। देख रहे हो इस बात को। अब आप कहोगे यार ये हम कैसे एनालाइज करें कि आप तो उसी दिन इसको बता रहे थे कि भैया जब वापसी होगी तो उसको तसल्ली से देखना है, जरा देखिए इसको तसल्ली से। हम यहाँ पे आपको कह रहे थे पुल बैक आएगा, ये पांच मिनट का चार्ट है। ये देखिए अब आप ये बेस बना है, बेस बनते ही ऐसा नहीं यहां तक ये रिस्क है। अगर आप देखोगे इन लेवल के आसपास तक जो एंट्री थी ना वो किसी ने थोड़ा सा जल्दी एंटीसिपेशन वाइज देखा होगा तो वो मैं कहूंगा कल की डेट में लिया होगा। अदरवाइज आज की डेट में अगर इसमें एंट्री थी वो आज की डेट में जो कल का हाई पार हुआ वही आपका लेवल था। शुरू के पंद्रह मिनट या फिर शुरू के पंद्रह मिनट यहाँ पे नहीं तो ये ये वाला लेवल जो आपको देखने को मिल रहा है ना, ये ये फोर्टी फोर हंड्रेड के आसपास का ये लेवल बढ़िया लेवल मैं कहूंगा। लेकिन उसके बाद अपर सर्किट, अब आप कहोगे यार अपर सर्किट से तो सीधे पांच हजार चले जाएगा। डेफिनेटली आपको हमेशा स्टॉक में जब भी इन्वेस्ट करना है अपने गोल को देखिए। अब अब अगर मैं यहाँ पे मान लो डेली पे मुझे दिखा मेरी स्विंग स्टार्ट हुई है, मैंने यहाँ पे एंटर किया और मैं इस स्विंग के बेसिस पे यहाँ पे एंटर करके जब तक ये स्विंग चलेगी तब तक मैं इसमें प्ले करूंगा, मान रहे हो इस बात को। लेकिन अभी वीकली के हिसाब से देखते हैं, जैसे मैं आपको बार बार कहता हूं कि वीकली के हिसाब से, हाँ अभी तक ये सही है वीकली के हिसाब से, लेकिन जब अगली करेक्शन जो आएगी अगर वो इस मूविंग एवरेज से अभी तो ज्यादा दूर नहीं था, अगर वो इस मूविंग एवरेज से ज्यादा दूर रही वो करेक्शन तो फिर वीकली के लिए आपकी थीसिस नहीं रह जाती है। जैसे हमने इंडिया मार्ट में जो एटी टू हंड्रेड के लेवल की बात करी थी ना, जब वो करेक्शन रिजॉल्व हुआ था, that was not for weekly thesis, that was only for the daily thesis, because price is too far from the moving averages. But here देखिए ये सारी वीडियोस में आपको ऑलरेडी इस करेक्शन की वीडियो आपको इस टाइम फ्रेम के आसपास अपडेट हो गई थी। इसकी वीडियो हमने इस टाइम फ्रेम जब ये अपर सर्किट इसने मार दिया था तब आपको पुल बैक के लिए कहा था भाई अगली अपॉर्चुनिटी पुल बैक पाएगी, वो आपको आपने देख ली और छह फरवरी को ही आपको अपडेट कर दी गई थी। इन करेक्शन की वीडियोज आपको टाइम टू टाइम मिलती रही। अगर आपने नहीं देखी वो वीडियोज मैं कहूंगा अभी मैं सारी वीडियोज डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, पूरी की पूरी लिस्ट, उनको देखिए, वो आपको लिए लर्निंग पार्ट के लिए, लर्निंग पार्ट के लिए। Learning is the most important thing. Forget about everything, forget about earning, मैं कहूंगा forget about earning, just focus on learning first, earnings are automatic. अब आप कहोगे ये क्या बात है अर्निंग्स आर ऑटोमेटिक? देखिए stock market यहाँ जिंदगी भर रहने वाली है, जब तक आप हो तब तक stock market यहाँ पे रहने वाली है और पहले से चली आई और आगे भी रहेगी, कोई कहीं जाने वाली तो नहीं है। जब आप लर्निंग के ऊपर फोकस करोगे तो उसके बाद आप इजीली कहोगे हाँ यार ये तो बहुत अच्छी चीज है, ये तो बहुत आसान है, बहुत ही ईजी है। और जैसे मैं लास्ट टाइम पे आपको कह रहा था कि भाई बेस की फॉर्मेशन देखिए, ये देखिए बिल्कुल आरएसआई पे, अब आप ये और ऊपर जाएगा। अब टारगेट दस हजार का, जो आपका टारगेट दस हजार का, तो दस हजार तक जाते जाते ऐसे बहुत सारे मौके आपको मिलेंगे, क्या पता कोई बड़ी करेक्शन भी आ जाए बीच में, तो ऐसे बहुत सारे मौके। अब कई लोग क्या सोचेंगे टारगेट दस हजार का, हम इसको दस हजार तक नहीं बेचेंगे। याद रखिए इस पॉइंट को, हमने तो टारगेट दस हजार का रखा है। भाई जब सिचुएशन डिटोरिएट पहले हो जा रही है, आपको दिख रहा है कि कुछ गड़बड़ हो रही है, इससे अच्छा कुछ प्रॉफिट बुक करना चाहिए, क्या आप अपने डिसीजन को चेंज नहीं करोगे?
समझिए इस बात को। तो फ्लेक्सिबल, ये यहाँ चीजें डायनेमिक है। अगर आपको चीजें गड़बड़ होती हुई दिख रही है तो एटलीस्ट आपको कुछ तो प्रॉफिट बुक करना पड़ेगा, ताकि पता चले आपने कभी ये स्टॉक गया पाँच सात हजार तक और वापस ही यहाँ पे आपको देखने को मिला यार चीजें तो गड़बड़ हो रही है, वापस छत्तीस सौ पे आ गया, आपने खरीदा था अड़तीस सौ पे, आपको यार ये तो वापस यहीं पे आ गया। तो इसीलिए प्रॉफिट बुकिंग भी इंपॉर्टेंट है। टारगेट दस हजार मतलब जाता रहेगा, in between there will be many corrections like this, many corrections मतलब रैली आई, करेक्शन आया, क्योंकि ऊपर तक पहुँचने के लिए भी इंपल्स करेक्शन, इंपल्स आप देख ही पा रहे हो। देखिए अभी हम इंपल्स में हैं, ये इंपल्स थी, ये करेक्शन आई, ये इंपल्स थी, ये करेक्शन आई, अभी क्या हम इंपल्स में हैं, तो ये इंपल्स जाएगी आगे तक। और जिन लोगों का टारगेट ये है कि भाई हमको इसी इंपल्स को प्ले करना है, यानी कि अट्ठाईस सौ से उन्होंने यहाँ तक प्ले किया, भाई उनका गोल पूरा हो गया। गोल पूरा तो भाई कोई दिक्कत नहीं, कोई पश्चाताप करने की जरूरत नहीं कि आपने अपना पार्ट पूरा कर लिया, आपको वही तो गोल था। इस चीज को समझे। चलिए फिलहाल मैं वाइंड अप करता हूँ इस वीडियो को। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। पुरानी वीडियोस डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया, उनको जरूर देखें, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। एंड वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, and thank you, thank you for watching the video.